वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। मंगलवार का दिन एक ऐसा दिन है जिसमें सबसे अधिक मान्यताएं होती हैं। हिंदू धर्म में मंगल का अर्थ पवित्र और शुभ होता है, इसलिए मंगलवार को किसी कार्य को प्रारंभ करना इस दिन शुभ माना जाता है। और इसी तरह यदि हम दूसरे देशों की बात करें जैसे यूनानियों की, तो वहां मंगलवार को अशुभ माना जाता है। उनकी मान्यताओं के अनुसार मंगलवार को यात्रा, कोई कार्य या विवाह नहीं करना चाहिए। तो ये हर एक देश की अपनी अपनी मान्यताएं हैं। जैसे इस देश में इस दिन कई खाने पीने की चीजों की मनाही है। इस दिन केश नहीं धोने, कपड़े नहीं धोने, नाखून नहीं काटने, निवेश नहीं करना आदि बहुत सी बातें हैं। मैंने इस दिन के बारे में थोड़ी सी बात इसलिए की क्योंकि बहुत से लोग ये सब करते हैं, परंतु सिख इन सब से बहुत दूर हैं। वह तो हर दिन को एक सा जानते हैं, हर दिन में परमात्मा के नाम को याद करते हैं। वह तो नाम जप कर हर दिन को ही अच्छा बना लेता है। तो यहाँ पर एक सवाल भी पैदा होता है कि जब सिख इन सब को शुभ अशुभ दिनों को नहीं मानता, फिर गुरबानी में हफ्ते के दिनों की बात या महीनों की बात या अमावस पूर्णिमा की बात क्यों आई है? तो इसका बहुत ही सीधा सा जवाब है। गुरु साहब ने गुरबानी में एक एक दिन, हफ्ते, महीने, साल की बात इसलिए की क्योंकि हम हर दिन, हफ्ते, महीने, साल, भाव हर दिन केवल और केवल परमात्मा की बात करके हर दिन को, हर पल को सफल कर सके। तो संगत जी, दिन कोई सा भी हो, जिस दिन उसे याद किया जाए, समझो वह दिन सुंदर है, सुहावना है। जैसे कि गुरबानी का फरमान है कि नानक सोई दिन सुहावड़ा जित प्रभ आवे चित। हे नानक, वह दिन सुहावना है जिस दिन वह प्रभु चित्त में आ जाता है, मन में आ जाता है। तो इससे एक बात तो तय होती है कि दिन तो दिन होता है, उसे अच्छा या बुरा केवल हम बनाते हैं। यदि दिन में रब का नाम लिया जाए, कामकाज करते हुए नेक कमाई, ईमानदारी, सहज सब्र आदि गुणों से जिया जाए तो वह दिन अच्छा बन जाता है। और जिस दिन इसके विपरीत चला जाए तो उस दिन को खुद ही हम बुरा बना लेते हैं। तो मैं इस टॉपिक को ज़्यादा लंबा नहीं करना चाहता, क्योंकि यदि हम इस तरफ चले गए तो हमारी आज के विचार बीच में ही रह जाएंगे। तो आइए मंगलवार के दिन के बारे में गुरबानी में क्या लिखा है उसे पढ़ते हैं। तो भक्त कबीर जी की सात दिनों के ऊपर जो वाणी है उसे आगे बढ़ाते हुए जानते हैं कि मंगलवार दिन से हमें क्या उपदेश मिल रहा है। तो भगत जी गुरबानी में फरमाते हैं कि मंगलवारे ले माहीत। मंगलवारे भाव मंगल ग्रह के नाम से बनाया गया दिन जिसे मंगलवार कहा जाता है। माहीत का भाव है घेरा या किला। तो मंगलवार दिन द्वारा ये उपदेश है कि शरीर रूपी किले को अपने घेरे में ले लो।
संगत जी, ये शरीर एक किला है जिसे हमने बहुत खूबसूरती से सजा रखा है और इस किले का राजा है मन। मन को संगत जी परमात्मा ने राजा बनाया है, शरीर तो केवल एक किला है। परंतु दुख इस बात का है कि किले की रखवाली करने वाले सारे द्वार, इंद्रियां भटक चुकी हैं। हर कोई अपनी अपनी मौज में है, कोई लालच के पीछे भाग रहा है, कोई तारीफ के पीछे, कोई अहंकार के पीछे, कोई जोर जुल्म के पीछे, कोई बुरा सुनने के पीछे, कोई बुरा कहने के पीछे। भाव किला तो है, शरीर तो दिख रहा है, परंतु केवल नाम का। अंदर मन तो है परंतु वह इस किले को संभाल नहीं पा रहा, तो राजा और उसका साम्राज्य दोनों खतरे में है। तो अब बात करते हैं कि इसे संभाल कौन सकता है, मन कैसे अपने आप को और शरीर रूपी किले को संभाले। तो इसकी शुरुआत होती है आरंभ से। जैसे भक्त कबीर जी ने फरमाया कि ऐ मन, रविवार को भाव अपने हफ्ते की शुरुआत तो भक्ति से कर, परमात्मा के नाम से कर। यदि ऐसा करेगा तो मन को सबसे पहले थंब मिलेगा, भाव मन को सहारा मिलेगा। संगत जी, सबसे पहले जो किले का राजा है वही मजबूत होना चाहिए, फिर ही वह शरीर को बचा पाएगा। तो मन को जब नाम का सहारा मिलता है तो वह फिर आगे बढ़ता है। जैसे सोमवार दिन द्वारा उपदेश देते हुए भक्त कबीर जी ने फरमाया कि मन को नाम अमृत रस पिलाना है, भाव मन को ताकत लेनी है, पर वह कहां से लेगा? वाणी द्वारा। जब मन नाम अमृत को वाणी द्वारा पीता है तो मन अपने अंदर के दुश्मनों को, भाव विकारों को, अवगुणों को मार गिराता है। वह अपने दुखों को इस अमृत से, नाम से दूर कर लेता है। तो आपने देखा संगत जी, यदि मन दोनों दिनों के उपदेशों से खुद को मजबूत कर ले, वह भक्ति को मन का सहारा बना ले और नाम अमृत को पीकर बलवान हो जाए, तो फिर वह इस शरीर रूपी किले को संभालने के लायक हो जाता है। फिर वह क्या करता है? इस किले को घेर लेता है। किससे घेरता है? जो नाम को पढ़ा, समझा, जपा, उससे। अब कोई विकार अंदर दाखिल नहीं हो सकता। जैसे कि अगली पंक्ति में भक्त कबीर जी फरमाते हैं कि ਪੰਚ ਚੋਰ ਕੀ ਜਾਣੈ ਰੀਤਿ। रीत का भाव है तरीका, ढंग। संगत जी, जब तक हमारे पास समझ नहीं होती, हमारे पास ईश्वरीय ज्ञान नहीं होता, तब तक हमारी सब इंद्रियां बाहर भटकती हैं, बाहर का रस लेती हैं, जिसका नतीजा ये होता है कि हम शरीर के साथ साथ मन को भी जीते जी मार लेते हैं। हम अपना स्वाद गवा लेते हैं और बेस्वादा कुछ भी खाते रहते हैं। हमें पता ही नहीं क्या खाना है, क्या नहीं खाना। हम सुनने की शक्ति खो देते हैं, फिर कुछ भी सुनते रहते हैं। हम बुराई देख देख कर आत्मिक आंखें खो लेते हैं। हम बुराई पर चल चल के लूले लंगड़े हो जाते हैं। ऐसा तब होता है जब हमारा ना अपने शरीर पर कंट्रोल होता है ना मन पर। परंतु जब मन भक्ति में लगता है, जब मन नाम अमृत पीता है, तो वह अपने किले को, शरीर को फिर से घेर लेता है, भाव संभाल लेता है, बुराई को भीतर आने नहीं देता। वह फिर पांच चोर जो मन के खजाने को दिन रात लूट रहे थे, जो हमारे कीमती श्वास लूट रहे थे, जो हमारा कीमती जीवन लूट रहे थे, उन विकारों की हर चाल को मन फिर समझ लेता है, उन्हें फिर भीतर नहीं आने देता। संगत जी, जैसे हम किसी एक चोर की बात करते हैं, जैसे क्रोध चोर की, जब वह आता था तो पहले हमें छोटी सी छोटी बात पर भी दूसरे से लड़वाकर मजा लेता था, फिर हमारे ऊपर हावी होकर हमारी सेहत से भी खिलवाड़ करता था। परंतु अब ईश्वर की कृपा से जब सारी कहानी समझ में आई है तो अब मन क्रोध को आने से रोकता है। इसलिए अब जब कोई हमें गुस्सा दिलाता है या किसी ने कुछ कहा तो एकदम से मन रिएक्ट नहीं करता, पहले उस बात को ध्यान से सुनता है, फिर उस मसले का हल बड़े धैर्य से निकालता है। बिना वजह अब किसी से नहीं लड़ता। ऐसा करने से अब मन और तन दोनों बहुत सी बीमारियों से बच जाते हैं। संगत जी, याद रखें कि बल को बिना वजह कहीं भी नहीं निकालना, बल्कि जहां पर इसकी आवश्यकता है वहीं पर इसे इस्तेमाल करना है, जिसे बेरस कहा जाता है। तो ये सारी समझ मन को आ जाती है जब वह नाम अमृत को पीता है, जब वह प्रभु गुणों को अपना रखवाला बनाता है। तो जब मन पूरी तरह से नाम से जुड़ता है, अपने आप को सुधारता है, अपने अंदर अच्छे अच्छे गुण पैदा करता है, तो वह फिर कोई विकार अंदर आने नहीं देता। फिर कोई विकार हमारे खजाने को, हमारी खुशी को, हमारे सहज को चोरी नहीं कर सकता। जैसे एक बार फिर से समझते हैं कि मंगलवार से हमें यह उपदेश मिला कि मन ने नाम द्वारा अपने शरीर रूपी किले का घेरा बनाकर रखना है और पांच चोरों को इसके भीतर आने नहीं देना, उनकी चाल को समझना है। इसके साथ ही अगली पंक्ति में भगत जी फरमाते हैं कि ਘਰ ਛੋਡੇਂ ਬਾਹਰਿ ਜਿਨਿ ਜਾਇ, ਨਾਤਰੁ ਖਰਾ ਰਿਸੈ ਹੈ ਰਾਇ। तो इस पदे की अंतिम पंक्तियों में उपदेश है कि ऐ मन, अब जो तो अपने मन को संभाल चुका है, शरीर को काबू करना आ गया है, तो इस विधि को जो अभी समझी है इसे हमेशा याद रखना है, भूलना नहीं, कभी रब को नहीं भूलना, नाम को नहीं भूलना, वाणी को नहीं भूलना, क्योंकि जब जब हम भूलते हैं तब तब हम अपने आप का नियंत्रण खो देते हैं। जब जब हम रब को भूलते हैं तो फिर हमारा किला कमजोर हो जाता है और दुश्मन भाव विकार हम पर फिर से हावी हो जाते हैं। जैसे कि इन पंक्तियों में उपदेश है कि हे भाई, अपने किले को छोड़कर बाहर कभी मत जाना, अन्यथा मन विकारों में पड़कर फिर से दुखी होगा। तो इस पूरे पदे में जाना कि मन जिसको शरीर किले का राजा बनाया है, इस किले पर वह तभी पकड़ बना पाता है जब मन को भक्ति में लगाता है, जब वह नाम अमृत को पीता है। और जिस मन ने तन के ऊपर पकड़ बनाई है वह फिर कभी बाहर नहीं भटकता, वह कभी विकारों में नहीं फंसता और ना ही किसी विकार चोर को किले के भीतर आने की अनुमति देता है, क्योंकि वह उनकी चालों को भली भांति समझता है। और अंत की पंक्तियों में हमें फिर से याद दिलाते हुए समझाया कि भूल कर भी कभी अपना नियंत्रण नहीं खोना, नहीं तो अंत बहुत दुख सहना होगा। तो ये था मंगलवार दिन पर उपदेश कि अपने आप पर काबू पाए, अपने ऊपर नाम का घेरा लगाए। तो संगत जी, ये थी आज के दिन के विचार। इसके बाद बुधवार के बारे में गुरबाणी में क्या लिखा है उसे हम अगली वीडियो में गुरु साहब की कृपा से जानेंगे। आज के लिए इतना ही। इस विचार को करते हुए सभी गलतों की मैं क्षमा चाहता हूँ और श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी को इस विचार के लिए कोटि कोटि नमन करता हूँ और आप सब संगत का भी इस विचार को सुनने के लिए धन्यवाद। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह।